अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उबैद और आप देख रहे हैं TechSupport. दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस आज की वीडियो जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है और आपको आज की इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं कि जैसे कि हम whatsapp यूज़ करते हैं और whatsapp की न्यू privacypolicy इंट्रोड्यूस हुई है, तो काफ़ी ऐसी एप्लीकेशन हैं जो कि हम डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं और हम उनकी privacypolicy रीड ही नहीं करते और हमें पता ही नहीं होता कि यार बैक एंड पे ये हमारा क्या क्या डाटा ये इन्फॉर्मेशन हमसे ले रही हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो एप्लीकेशन हम यूज़ करते हैं, ऐसे पांच एप्लीकेशन आपके लिए लेकर हाजिर हुआ हूं, जिन एप्लीकेशंस के बारे में आपको मैं बताऊंगा कि ये एप्लीकेशन आपका क्या-क्या डाटा, आपकी क्या-क्या इन्फॉर्मेशन ये आपसे बैकग्राउंड में ले रही होती है और आपको पता भी नहीं होता। और आप अगर जानना चाहें कि ये इन्फॉर्मेशन क्या है आपसे रिलेटेड, तो आपको मैं इस ओवरऑल वीडियो में गाइड करूंगा। और वैसे भी हम पाकिस्तानियों को ये पता होना चाहिए कि यार कौन सी एप्लीकेशन हम यूज़ कर रहे हैं और ये एप्लीकेशन हमारा क्या-क्या डाटा ले रही है। और वीडियो आपने एंड तक देखनी है और वीडियो के एंड में मैं आपको एक सर्वे भी बताऊंगा कि एक सर्वे के लिहाज से कौन सी ऐसी एप्लीकेशन है जो कि सबसे ज़्यादा डाटा आपका यूज़ कर रही है, सबसे ज़्यादा डाटा, सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपकी ले रही है। और वो एप्लीकेशन एक ऐसी एप्लीकेशन है उसका हम रेगुलर डेली बेसिस पे उसका हम यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से हमेशा कितना रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे इस चैनल पे नहीं हुए और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन भी, भी लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बाकायदगी से मिलते रहें। तो वीडियो शुरू करते हैं और आपको मैं बताता हूँ जल्दी से शॉर्टली कि कौन सी ऐसी एप्लीकेशंस हैं जो कि मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ और एप्लीकेशंस आपका क्या क्या इन्फॉर्मेशन, क्या क्या बैकग्राउंड डाटा आपका ये रिसीव करती हैं और इसको अपने बिजनेस इंटीग्रेशन के लिए यूज़ करती हैं। तो गाइस जो पांच एप्लीकेशन मैं आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ वो ऐसी एप्लीकेशन है जो कि हम डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं और ये एप्लीकेशन ऐसी एप्लीकेशंस हैं कि बैकग्राउंड पे ये हमारी इन्फॉर्मेशन भी कलेक्ट कर रही होती हैं। तो गाइस नंबर फाइव के ऊपर जो मैंने एप्लीकेशन रखी है वो एप्लीकेशन ऐसी एप्लीकेशन है जो कि सबसे कम डाटा आपका रिसीव करती है और आपकी सबसे कम इन्फॉर्मेशन आपकी रिसीव करती है, वो है signal app. और signal app अगर आपको नहीं पता तो बताऊं, आजकल बड़ी फेमस ऐप है। और signal app अगर आपको दिखाता चलूँ तो ये एप्लीकेशन है जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। और ये एप्लीकेशन इतनी सिक्योर एप्लीकेशन है कि ये आपका इवन के आपका फ़ोन नंबर क्या, आपका नेम तक भी आपका इन्फॉर्मेशन ये यूज़ नहीं करती, ना इसकी कोई थर्ड पार्टी बिजनेस के लिए यूज़ करती है, ना इसकी बिजनेस इंटीग्रेशन है कि ये आपकी इन्फॉर्मेशन लेके कहीं आगे सोल्ड आउट करेगी। तो अब तक की सबसे सिक्योर एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन वाहिद एप्लीकेशन है जो आपकी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल भी कहीं भी किसी पर्पज़ के लिए भी यूज़ नहीं करती। तो गाइस नंबर फोर के ऊपर जो एप्लीकेशन है जो कि आपका डाटा कलेक्शन करती है और जो आपकी इन्फॉर्मेशन लेती है लेकिन माइनर सी फॉर्म में लेती है, मतलब तो वो telegram की एप्लीकेशन है। और telegram आजकल बड़ी फेमस जा रही है, जैसे कि signal app फेमस जा रही है जब से ये जब से whatsapp की privacypolicy आई है। Telegram की एप्लीकेशन बेसिकली ये एप्लीकेशन है और आप इसका इंटरफेस भी देख सकते हैं। इसका इंटरफेस whatsapp के मुकाबले में कुछ खास तो नहीं है लेकिन काफ़ी सिक्योर एप्लीकेशन है। ये मैंने इस पर डिफरेंट चैनल ज्वाइन किए हुए हैं। तो बेसिकली जो telegram आपकी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करती है उसमें सबसे पहला नंबर आपका नाम जो आप रजिस्टर करते हुए telegram पे नाम देते हैं वो आपकी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करती है। नंबर टू के ऊपर ये कलेक्शन करती है आपके फ़ोन नंबर की, जो आप फ़ोन नंबर यूज़ करते हैं एट ए टाइम telegram के ऊपर रजिस्टर करने के लिए। थर्ड नंबर पे ये आपके कॉन्टैक्ट्स यूज़ करती है। कॉन्टैक्ट्स मतलब कि जो आपने telegram को अलाउ किया होता है कि यार आप देखें हमारी कौन से कॉन्टैक्ट लिस्ट है जो कि आपकी telegram की एप्लीकेशन के ऊपर रजिस्टर्ड है, आप हमें दिखाएं। फोर्थ नंबर पे वो आपकी यूज़र आईडी, जो कि आपकी यूज़र आईडी आपकी प्रोफाइल नेम होता है, वो आपका इन्फॉर्मेशन ये कलेक्ट करती है और ये देन आगे किसी को डिलीवर तो नहीं करती, लेकिन जस्ट अपने तक ही ये इन्फॉर्मेशन रखती है। तो इस लिहाज से telegram भी काफ़ी सिक्योर एप्लीकेशन है जो कि आपकी बहुत कम इन्फॉर्मेशन रिसीव करती है, बहुत कम आपकी इन्फॉर्मेशन को आपके अपने सर्वर के ऊपर रखती है और ये किसी बिज़नेस को आगे सेल भी नहीं करती और ना telegram आपके इन्फॉर्मेशन को गलत पर्पज़ के लिए यूज़ करती है। तो मतलब अब तक की सबसे सिक्योर एप्लीकेशन में signal एप्लीकेशन और telegram एप्लीकेशन ऐसी एप्लीकेशन है जो कि आजकल के दौर में काफ़ी सिक्योर एप्लीकेशन है। तो गाइस नंबर थ्री के ऊपर जो मैंने एप्लीकेशन रखी है वो भी काफ़ी सिक्योर एप्लीकेशन है और ये बेसिकली android की एप्लीकेशन है। ये उन यूज़र्स के लिए जो कि आईफोन यूज़ करते हैं और आई मैसेज ऐप के नाम से एक मैसेज ऐप है जो कि काफ़ी सिक्योर एप्लीकेशन है, लेकिन वो भी माइनस डाटा कलेक्शन करती है और वो डाटा कलेक्शन में भी डिफरेंट डाटा कलेक्ट करती है। लाइक आप अगर आई मैसेज पे रजिस्टर करते हुए अपनी ईमेल एड्रेस देते हैं तो वो आपकी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता है। दूसरे नंबर पे आपका फ़ोन नंबर कलेक्ट करता है। थर्ड नंबर पे आपकी सर्च हिस्ट्री, कि मतलब आप सर्च क्या करते हैं, चाहे वो गूगल की सर्च हिस्ट्री हो या फिर वो आप आई मैसेज के ऊपर आप सर्चिंग क्या करते हैं, वो ओवरऑल आपकी डाटा कलेक्शन करती है। और इसके अलावा लास्ट वन जो आई मैसेज आपकी डाटा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करती है वो आपकी डिवाइस आईडी ही है कि आपने अपनी डिवाइस की आईडी क्या रखी हुई है। यूज़र आईडी नहीं, मतलब कि यूज़र आईडी वो होती है जो आपने रजिस्टर करते हुए एप्लीकेशन के ऊपर दी होती है। डिवाइस आईडी चेंज होती है। डिवाइस आईडी आपके सेल की आईडी होती है कि आपने अपने सेल फ़ोन की डिवाइस आईडी, मतलब उसका नाम क्या रखा हुआ है, और ये data overall I message iPhone की एप्लीकेशन जो कि मैसेज एप्लीकेशन है आईफोन की, ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करती है। उसके अलावा अगर हम नंबर टू की बात करें तो नंबर टू के ऊपर जो मैंने एप्लीकेशन रखी है वो whatsapp की एप्लीकेशन है। और whatsapp की एप्लीकेशन के बारे में तो आप जानती हैं कि whatsapp की अभी रिसेंट privacypolicy इंट्रोड्यूस हुई है और उसमें उन्होंने साफ साफ कह दिया कि हम आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन लेंगे और उस इन्फॉर्मेशन को हम Facebook के साथ इंटीग्रेट करेंगे और उसको बिजनेस पर्पज़ के लिए हम यूज़ करेंगे, मतलब कि इन केस वो आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपकी सेल भी कर सकते हैं। लेकिन याद रहे कि वो अपनी privacypolicy में ये भी बता चुके हैं कि वो आपकी जो चैट्स हैं, वीडियोज़ हैं और जो भी वीडियो कॉल, ऑडियो कॉल, वो सारी इनक्रिप्टेड होती हैं, वो यूज़ नहीं करेंगे। जस्ट आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन है माइनस ही, वो आपकी इन्फॉर्मेशन को यूज़ करते हुए वो Facebook के साथ इंटीग्रेशन करेंगे। अब whatsapp की वो क्या डाटा कलेक्शन है, वो क्या इन्फॉर्मेशन है जो कि वो आपकी लेंगे, वो भी मैं आपको बताता चलूँ। तो वो फ़ोन नंबर आपका लेंगे, फ़ोन नंबर के साथ साथ ईमेल एड्रेस, कॉन्टैक्ट्स, आपकी लोकेशन, डिवाइस आईडी क्या है, यूज़र आईडी क्या है, एडवर्टाइजिंग डाटा क्या है, परचेज हिस्ट्री क्या है, पेमेंट इन्फो क्या है। परचेज हिस्ट्री और पेमेंट इन्फो बेसिकली ये इंडिया में बेस करता है और ओवरऑल अदर कंट्रीज़ में, क्योंकि अब तक whatsapp पेमेंट पाकिस्तान में नहीं आया। whatsapp पेमेंट यही था कि आप whatsapp के होते हुए आप whatsapp को यूज़ करते हुए आप पेमेंट कर सकते हैं किसी भी प्लेटफॉर्म पे।
उसके अलावा आपकी जो परफॉर्मेंस डाटा या डायग्नोस्टिक डाटा, कस्टमर सपोर्ट वगैरह, जो आप अगर whatsapp के अंदर हेल्प सपोर्ट में जाके जो भी आप इन्फॉर्मेशन, जो भी चैट वगैरह करते हैं, ये इन्फॉर्मेशन आपकी whatsapp लेगा। उसके साथ साथ एक इन्फॉर्मेशन और लेगा, वो आपके स्टेटस की इन्फॉर्मेशन है। आप कुछ लोग समझ रहे हैं कि स्टेटस आपका ये वाला स्टेटस की इन्फॉर्मेशन लेगा, लेकिन ये स्टेटस की इन्फॉर्मेशन नहीं लेगा। वो स्टेटस आपका जो आप यूज़ करते हैं, hey there I am using WhatsApp वाला जो स्टेटस है आपका, जो आप ये नीचे अपने प्रोफाइल के नीचे लगाते हैं, वो आपका स्टेटस आपका whatsapp लेगा। और इसको फर्दर वो साफ कहता है कि हम इसको Facebook की इंटीग्रेशन में यूज़ करेंगे और Facebook को हम एडवांस करने के लिए हम आपके whatsapp का डाटा यूज़ करेंगे ताकि हम whatsapp के साथ मिलके बिज़नेस कर सकें। तो इसके साथ साथ अगर आपको मैं बताऊं कि whatsapp भी काफ़ी डाटा आपका जो है वो कलेक्ट कर रहा है और इसका भी जो मेरा नहीं ख्याल कि फ्यूचर है, क्योंकि काफ़ी यूज़र इसे डिसअपॉइंट हुए हैं कि एक फ्री एप्लीकेशन थी उसके ऊपर Facebook अब इस तरह से बिज़नेस करेगा। उसके अलावा जो नंबर वन के ऊपर जो मैंने एप्लीकेशन रखी है, बेसिकली वो एप्लीकेशन ऐसी एप्लीकेशन है कि वो अब तक सबसे ज़्यादा डाटा कलेक्शन कर रही है और वो डाटा कलेक्शन भी छोटी मोटी नहीं कर रही बल्कि बहुत ज़्यादा डाटा कलेक्शन कर रही है। और आप समझते होंगे कि यार वो एप्लीकेशन तो कोई आम सी एप्लीकेशन होगी, हर किसी के पास नहीं होगी। हर किसी के पास ही वो एप्लीकेशन है और वो एप्लीकेशन का नाम है Facebook मैसेंजर। जी हाँ, Facebook मैसेंजर, जिसकी मतलब कि फाइव बिलियन से ज़्यादा डाउनलोड्स हैं प्ले स्टोर के ऊपर और उसका डाटा अब तक का सबसे ज़्यादा डाटा कलेक्शन कर रहा है Facebook, और वो यूज़र्स को भी नहीं बताता, लेकिन बैक एंड पे उसने इतनी आपकी प्राइवेसी पॉलिसीज़ निकाली हुई हैं, आपकी इतनी मुश्किल सेटिंग आपको दी हुई है कि आपको समझने में भी टाइम लगता है और आपको कोई बताता भी नहीं है और बैक एंड पे आपका डाटा वो कलेक्ट करी जा रहा है। अब Facebook मैसेंजर आपका क्या क्या डाटा कलेक्ट करता है, उसमें सबसे पहले तो आपकी लोकेशन है, उसके बाद आपका फिजिकल एड्रेस है, ईमेल एड्रेस है, name, phone number, contact info, videos, game content, search history आ जाती है, ब्राउजिंग हिस्ट्री आ जाती है, third party advertising, purchase history, other data type, performance, crash, मतलब कि एक तरह से आपकी ओवरऑल जितनी डिटेल है आपका Facebook मैसेंजर आपकी लेता है। अब ये कैसे लेता है कि सिंपली आप अब Facebook मैसेंजर पे, ज़ाहिर बात है Facebook पे आप जब अप्लाई करते हैं और जब आप उस पर साइन अप करते हैं तो आप डिफरेंट इन्फॉर्मेशन अपनी देते हैं, उसमें ईमेल एड्रेस है। अब ईमेल एड्रेस आप ऐसी देते हैं कि आप उस ईमेल एड्रेस से गूगल सर्चेज भी कर रहे होती हैं और गूगल डायरेक्ट आपकी इन्फॉर्मेशन Facebook को प्रोवाइड करता है और Facebook then आपकी जो डाटा है उसको उसको यूज़ करते हुए वो डिफरेंट एडवर्टाइजिंग कंपनीज़ को दिखाता है कि यार ये बंदा फलाना ये सर्चिंग कर रहा है तो आप इसको इसके ऐड शो करवाएं ताकि ये आपसे परचेजिंग करें। तो मतलब कि आपकी जो Facebook मैसेंजर है और सिंपल Facebook की जो एप्लीकेशन है ये आपका इतना डाटा यूज़ कर रही है कि आज तक कोई एप्लीकेशन आपका इतना डाटा यूज़ नहीं कर रही होगी। तो आप जो समझते हैं ना कि Facebook जी सबसे सिक्योर है, तो Facebook ही सबसे ज़्यादा आपका डाटा यूज़ कर रही है और उसको अपने बिजनेस पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर रही है। तो अब मैं आपको एक ऐसी पिक्चर दिखाता हूँ कि जिसको अगर आप देखेंगे तो आपको हैरान रह जाएंगे कि एक सर्वे के मुताबिक सबसे ज़्यादा जो डाटा कलेक्शन कर रही है वो Facebook की ही एप्लीकेशन है। तो गाइस ये वो एक सर्वे है जिसमें वो आपको बता रहा है कि कौन कौन सी एप्लीकेशन जो है आपका सबसे ज़्यादा जो डाटा कलेक्शन कर रही है। उसमें सबसे नंबर वन के ऊपर जो एप्लीकेशन आती है आप देख सकते हैं अगर, तो वो Facebook की एप्लीकेशन है और वो number of personal data collected कितना बता रहा है, वो सेवेंटी परसेंट डाटा जो है वो सेवेंटी वन परसेंट अगर राउंड फिगर करें तो वो आपका डाटा कलेक्शन कर रही है, जिसमें वो आपका ईमेल, नेम, एज, ओवरऑल जितनी डिस्क्रिप्शंस हैं, जितनी कैटेगरीज हैं, वो आपकी मैक्सिमम आपके डाटा को यूज़ करते हुए, वो आपके इन्फॉर्मेशन को यूज़ करते हुए वो बिजनेस कर रहा है। उसके अलावा जो डिफरेंट ऐप्स है उसमें सेकंड नंबर पे Instagram आता है, और भी काफ़ी ऐसी जो एप्लीकेशन हैं जो कि आपके डाटा को यूज़ करते हुए डिफरेंट बिजनेसेस कर रही हैं। उसमें अगर हम देखें तो whatsapp का नंबर इसमें आता है, whatsapp का लास्ट में 48 नंबर है, जो कि अब जाके थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन इसने कलेक्ट करना शुरू की है। लेकिन जल्द मुझे लगता है कि whatsapp भी Facebook के मुकाबले में आ जाएगी, क्योंकि जो Facebook है वो वही whatsapp को ऑन करता है। तो यही आज की जो वीडियो थी, इसमें मैं आपको बताना चाह रहा था कि हम पाकिस्तानियों को बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है कि हम जो एप्लीकेशन यूज़ करते हैं कि कौन सी एप्लीकेशन सबसे ज़्यादा उसमें डाटा यूज़ करती है आपका, आपके इन्फॉर्मेशन को यूज़ करती है बिज़नेस करने के लिए। तो सिंपली इसमें आपकी परमिशन अलाउ, जो आप परमिशन अलाउ करते हैं डिफरेंट एप्लीकेशन की, कि अलाउ इमेज आपने अलाउ कर देते हैं गैलरी की, आप रिकॉर्डिंग की भी आप उसमें whatsapp को परमिशन दे देते हैं। काफ़ी परमिशन जो आप देते हैं उससे भी आपकी डाटा कलेक्शन होती है। तो आप ज़रा ख्याल किया करें कि यार किस एप्लीकेशन को आपने परमिशन देनी है, अब आपके मोबाइल को जो एक्सेस करें किस एप्लीकेशन को नहीं देनी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो अप्रिशिएट करने के लिए लाइक के बटन के ऊपर ज़रूर प्रेस कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।